पर्शिम बंगाल विधान सबाचुनाओं के दरान प्रधान मंत्री नरिन मोदी की एक मुस्लिम वेक्ति के साथ तस्वीर सोशल मीडिया पर आई थी जिसके बाद इस बात की चर्चा होने लगी थी कि वह वेक्ति कौन है इसे लेकर ए आईम आईम चीफ असुद्दीन उवेसी ने प्यम मोदी को सीधे तोर पर निशाने पर लिया है उवेसी ने मुस्लिम वेक्ति के प्यम मोदी के कान में कुछ कहने को लेकर तंचकस्ते वीडियो ट्विट किया है दरसल पशिम मंगाल विधान सबाचुनाओ के वीच प्यधानवन तरी नरेन मोदी के एक तस्वीर सामने आई थी इस दोरान प्यम मोदी ने उनके कंदे पर हाथ रखाओ फिर कुछ समय के लिए दोनों के बीच पाचीद भी हुई अब इसी को लेका असुद्दीन उवैसी एक वीडियो ट्विट किया जिसमन उनके कहा है कि प्यम मोदी ने उस वेक्ति कोई बाच्चे को लेकर प्यम पर ही तंचकसा है उवैसी ने वीडियो में कहा कि उस वेक्ति ने मोधी जी के कान में कहा कि मोधी जी मैं बांगला देशी नहीं हूँ उवैसी यहीं नहीं रुकें उन्होंने C.A. और N.R.C. पर निशाना साथते हुए कहा कि मोधी जी हम कागस नहीं दिखाएंगे असुदीन वेसी ने कहा उस वेक्ति ने मोधी जी से कहा हुगा मोधी जी हम ट्रिपल तलाक के कानून को नहीं मानते हैं इसके लावा उन्होंने पिम मोधी पर चुटकी लेते हुए कहा कि मेरी तरह ही टोपी कप पहनेंगे आप मोधी जी मैं तो सिर्पर टोपी पहना हूँ पर आप तो देश की जनता को टोपी मत पहना हूँ दरसल पिम मोधी से मिले सक्स का नाम जुल्फिकार है और जुल्फिकार बीते तीन अप्रेल को पशिप बंगाल के सोनारपूर में आयो जित पिम मोधी की एक रेली में आया था इस दोरान पिम मोधी ने उनके कंदे पर हाथ रखा और फिच कुछ समय के लिए दोनों के बीत पाचीत भी हुई जुल्फिकार से जब प्याप पूछा गया कि पिम मोधी ने उनसे क्या बात की तो और उनने कहा कि पहले पिम मोधी ने मुझसे में अनाम पूछा और फिर ये पूछा कि क्या बनना चाहते हो अभी थोड़े दिन पहले अख़बार में आपने फोटो देखा होगा है मोधी जी के बाजू एक अदमी खड़ावा है सर पे टोपी है देखा फोटो आपने मोधी जी खड़े है सर पे टोपी है और उनको कान में कुछ बोल रहा है देखा ना फोटो आपने तो मीडिया के लोग हमसे पूछे क्या बोला होगा वो तुम बोले तुम सुनोगे तुम बोले बोलो मेरे को नहीं मालूम के वो क्या है कौन है मैं तो आप जानते मैं तो नहीं जानता बोले क्या बोला होगा तो इसने कान में कहा मोधी जी मैं बंगलादेशी नहीं हूँ किसी ने पूछा और क्या कहा होगा तो उसने कहा मोडी जी हम कागज नहीं दिखाएंगे NRC NPR के लिए फिर किसी ने पूछा और क्या कहा होगा उस लड़के ने मोडी जी को तो उसने कहा मोडी जी हम डिपल तलाख के खानून को नहीं मानते फिर किसी ने पूछा और क्या कहा तो उस शक्स ने कहा हो सकता है के मोडी जी मेरी तरह की टोपी कब पहनेंगे आप फिर किसी ने पूछा और क्या कहा तो उसने का मोडी जी मैं तो सर पे टोपी पहना हूँ कम से कम आप तो देश की जनता पर टोपी मत पहनाओ बहुत पहना चुके हो